शियोपुर से महराष्ट तसकरी के लिए मानपुर दिहाद के चंगल में तसकरों ने खच्चे किये गोवंश पुलिस को मौकी पर देख चंगल में भागे तसकर धायला कीमती 23 बैल बच्चडों को पुलिस ने तसकरों के चुंगल से मुक्त करा कर गोशाला को किया सुपर्द मामली में पुलिस ने 5 आरोपियों पर FIR की दर्च पुलिस अदिक्षक आलोग कुमार ने बताया कि दिनांक 6-7 माई की रातरी गश्ट के दोरान मुक्बीर द्वारा पुलिस को सूचना दी गई कि शंकर बंजारा निवासी शंकरपूर का टपरा अपने साथियों के साथ मिलकर मानपूर धोढ़र वा दिहात छेतर से गौवंश बैल बच्चडो को लेकर दिहात थान छेतर अंतरगत जंगल में एकतरित कर रहे हैं बाद में ऐसे एकतरित किये गौवंश को महराश्ट कतल खाने ले चाने की योचना है सुचना पर से एडिशनल स्पी सतेंद्र सिंग तोमर की निगरानी वा स्टी ओपी शियोपूर राचु रचक के नितरत में तीन थाने जिनमें कोतवाली टी आई सतीज दूबे मैबल थाना दिहात का पुलिस बल वा थाना प्रभारी मानपूर प्रदीप शर्मा मैबल सहित मौके पर रवाना किये वसन्योक्त पुलिस टीम को आरोपियों की खेराबंदी करने के निर्देश दिये गए उक्तु टीम द्वारा मुखबीर द्वारा बताए गए घटनास्थल पर दबिश्ती पुलिस की अचानक उपस्तिती देखकर आरोपी सुल्तान बंचारा अपन कि यह आरोपी है शंकरपूर का डेरा है थाना मानपूर छेटर में आता है विगत रातरी को मुखबीर से सुचना मिली कि यह कुछ गोत असकर 40-50 जानवरों को लेकर महराश्ट की बॉर्डर की तरफ जाते हैं यह जिक में पेरे से शोहरत है कि यहां से एक सुल्टान बंज कि यह जाता है इस सुचना पर मानपूर पुलिस और देहार पुलिस के सभी तुसमें हम लोगों ने दविश पाड़ी और नाइस करी और वहां दविश दी तो वहां पर हमको 23 जानवर जो बेल थे छोटी नहीं उम्र के थे वो मिले बंदे हुए और जो आरोपी थे वहां स पुलिस को देखके भाग गये हैं और उनको हम लोग में जट करके पशु कुरुता अधिनियंद और पशु गोवत प्रतिशेद अधिनियंद के अंतरगत उनके खिलाफ कारवाई की गई है इसे पांच आरोपियों खिलाफ कारवाई की है और जब इनको पकड़ लिया के अधिन भानगो लाख्ब बेरताई जारावाई